हेलो एवरीवन, और आई होप आप सब बढ़िया होंगे, ठीक है। तो आज मैं दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा और बेसिकली ये हैं, सबसे पहला देखो, बहुत डाउट आता है कि जब तैयारी हमने स्टार्ट कर दी है तो अब किन सब्जेक्ट्स को पहले पढ़ें, ठीक है। मोस्टली एस्पिरेंट्स को यही प्रॉब्लम आती है कि भाई तैयारी तो स्टार्ट हमने कर दी है, प्लान कर दिया है कि चलो प्रेपरेशन करनी है, लेकिन शुरुआत कहाँ से करें, किन सब्जेक्ट्स को सबसे पहले पकड़ें, तो इसको मैं आपको डिटेल में बताऊंगा और क्यों वो भी मैं बताऊंगा। अ, दूसरा हम डिस्कस करेंगे कि देखो यूपीएससी में बहुत तरह तरह के सब्जेक्ट्स हैं। अब जाहिर सी बात है कि कोई एक ऐसा सब्जेक्ट होगा जिसमें आपका इंटरेस्ट नहीं होगा, है ना। तो अब डिपेंड करता है, अगर किसी का तो, अ, हिस्ट्री में नहीं होता है, किसी का पॉलिटी में नहीं होता है, ज्योग्राफी में नहीं होता, तो मैं इसमें बताऊंगा कि अगर आप किसी सब्जेक्ट का मान लीजिए आप पे आपका इंटरेस्ट नहीं है उस सब्जेक्ट में, आपको मन ही नहीं करता उस सब्जेक्ट पढ़ने का, तो मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा कि कैसे आप एक सब्जेक्ट जिसको आप बिल्कुल पसंद नहीं करते हो उसको कैसे स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, उसकी प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट कर सकते हो और उसमें ऐसी क्या चीज आप कर सकते हो जिससे कि आपका इंटरेस्ट उसमें डेवलप हो जाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले मैं ये बताऊंगा, सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि प्रिपरेशन जब आपने यूपीएससी की स्टार्ट कर ली है तो आप किस सब्जेक्ट से स्टार्ट करें, ठीक है। तो देखो सबसे पहले अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर्स और आपने थोड़ा सिलेबस देखा होगा और स्पेशली प्रीलिम्स का देखा होगा और मेंस का देखा होगा, तो आपने कुछ चीज नोटिस करी होगी कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जो दोनों में आते हैं, प्रीलिम्स और मेंस में। और मैं हमेशा से बोलता हूं, देखो सबसे पहले वो सब्जेक्ट कवर करने चाहिए जो प्रीलिम्स और मेंस दोनों में आते हैं, ठीक है। और जिनका देखो प्रीलिम्स में तो वेटेज है ही है और मेंस में भी उनका वेटेज है, जैसे कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी और एनवायरमेंट, ठीक है। ये पांच सब्जेक्ट ऐसे हैं और साथ में आर्ट एंड कल्चर भी कह सकते हैं। तो ये पांच छह सब्जेक्ट ऐसे हैं कि जो प्रीलिम्स में भी आते हैं और मेंस में भी आते हैं। तो ये पांच अगर आप कवर करोगे तो जाहिर सी बात है आपका प्रीलिम्स का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और साथ में मेंस के जो बड़े-बड़े जो चंक्स हैं वो भी कवर हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको उन सब्जेक्ट्स को टारगेट करना है। मैं आपको थोड़ा एक, अ, गाइडेंस देता हूं, जैसे कि सबसे पहले मैं बोलता हूं, देखो सबसे पहले मैं एक चीज बोलता हूं कि हमेशा स्टार्ट करो, मतलब देखो एक चीज मैं बोल देता हूं, इट्स नॉट कंपलसरी, अगेन इसको ऐसे मत लेना कि मैंने ये बोल दिया कि यहां से स्टार्ट करना है तो आप बिल्कुल अभी आप कोई मान लीजिए हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो आप वो छोड़ के बिल्कुल जो मैंने बताया वो करने लगे, ऐसे मत करना। आपका जो प्लान है कोई दिक्कत नहीं, उसे फॉलो कर सकते हो। अभी जो आप करंटली सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो जब वो कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद से आप जो मैं बता रहा हूँ वो देख सकते हो। अगर आपको, अ, इंटरेस्ट है, मन है, तो आप जो सब्जेक्ट्स मैं बताने वाला हूँ उनको कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहला है देखो हमें इकोनॉमी और पॉलिटी, ठीक है, ये सबसे पहले कवर करना चाहिए। इसका एक रीजन है बेसिकली, ठीक है, हर चीज का एक रीजन होता है, ऐसा नहीं कि मैंने मन में आया मैंने बोल दिया है। देखो इसका रीजन यही है कि देखो जब हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर में जब करंट अफेयर्स आते हैं या फिर कुछ इश्यूज आते हैं, मोस्टली वो इश्यूज या जो करंट अफेयर आ रहे हैं वो इकोनॉमी और पॉलिटी इनसे रिलेटेड न्यूज़ को कवर करते हैं, ठीक है ना। अब होता क्या है, इकोनॉमी जब हमने नहीं पढ़ी है, इकोनॉमिक्स के कंसेप्ट क्लियर नहीं है, पॉलिटी के कंसेप्ट क्लियर नहीं है, तो हमें वो न्यूज़ समझ में नहीं आती है। अब मोस्टली यही जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती है, देखो पॉलिटी इकोनॉमी काफ़ी डायनेमिक सब्जेक्ट है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है मोस्टली करंट अफेयर्स आते हैं इनमें से। अब अगर हमने हमें न्यूज़पेपर समझ में नहीं आ रहा है तो जाहिर सी बात है जब तक हम ये सब्जेक्ट्स कवर नहीं करेंगे तो न्यूज़पेपर भी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि हिस्ट्री बेसिकली स्टैटिक है, ज्योग्राफी स्टैटिक है, ठीक है। ऑब्वियसली जो मैपिंग बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, प्लेसेस आती हैं, वो अलग चीज़ है, बट है तो स्टैटिक ही ना। एक बार अगर आपने अच्छे से मैप पढ़ लिया तो आपको ज़्यादा दिक्कत थोड़ी आएगी बार बार। तो कहने का मतलब यही है, पहले आपका टारगेट होना चाहिए पॉलिटी और इकोनॉमी को कंप्लीट करो, क्योंकि प्रीलिम्स में भी फोर्टी के करीब क्वेश्चंस आते हैं इन दोनों में से। तो अगर आपने सोचो पॉलिटी और इकोनॉमी में अच्छी कमांड बना दी तो सबसे पहले ये तो आपका हो जाएगा कि प्रीलिम्स आप लगभग ये कह सकते हैं कि आपकी प्रीलिम्स की प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है आपको, जब आपके दो सब्जेक्ट हो जाएंगे, अब इसके बाद आप टारगेट करोगे हिस्ट्री को, क्योंकि हिस्ट्री में अब काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे हैं, देखो एंशिएंट से भी आते हैं, मॉडर्न से भी काफ़ी आने लग गए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हिस्ट्री तीसरे नंबर पे है जिसका वेटेज काफ़ी अच्छा खासा है, ठीक। तो उसके बाद आप हिस्ट्री पढ़ोगे और उसके बाद फिर आप ज्योग्राफी पढ़ोगे, एनवायरनमेंट पढ़ोगे और उसके बाद आर्ट एंड कल्चर, और ये मेजर जो सब्जेक्ट्स हैं इनके बाद फिर आप क्या करोगे, जो आपके रिमेनिंग जीएस के टॉपिक्स हैं फिर आप उन्हें कवर करोगे। तो ये एक सीक्वेंस में आपको तैयारी करनी है। तो आपका सबसे पहले ये टारगेट होना चाहिए यार, जो सबसे जो बड़े सब्जेक्ट्स हैं जिनका वेटेज ज़्यादा है, जिनमें मान लीजिए एक दो तीन किताब पढ़ के एक लिमिटेड रिसोर्सेज से ही आप एक अच्छा खासा सिलेबस कवर कर सकते हो, तो उन चीज़ों को पहले टारगेट करना चाहिए। बहुत से बच्चे छोटी छोटी चीज़ों में फंस जाते हैं और टेंशन पहले से ही लेने लग जाते हैं, बट ऐसे मत करना। आपका टारगेट यही होना चाहिए कि आप पहले इकोनॉमी और पॉलिटी को कवर करो, सो that इसमें क्या होगा, अब अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए तो आपको जो करंट में जो न्यूज़पेपर और करंट अफेयर मैगजीन्स हैं उसमें भी जो ये न्यूज़ आएंगी वो आपको अच्छे से समझ में आएंगी, और जब आप बेसिक्स क्लियर कर दोगे तो न्यूज़पेपर आपका बहुत ही स्मूथली प्रिपेयर होगा। तो this has to be your target. बाकी अगर आप करंटली कुछ और कर रहे हो तो you can follow it, no need to change your plans. ये जस्ट मैंने एक टिप दी है, अगर आपको अच्छी लगती है तो आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। अब दूसरी बात करते हैं हम कि डेवलप कैसे करें इंटरेस्ट, ठीक है। ये बहुत अच्छा, मैं आपको दो तीन तरीके बताऊंगा। देखो होता क्या है कि कई, देखो बहुत से एस्पिरेंट्स ऐसे होते हैं जिनका हिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं है, पॉलिटी में इंटरेस्ट नहीं है, इकोनॉमिक्स में इंटरेस्ट नहीं है। अब यार होता सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है ना कि इकोनॉमी, हिस्ट्री इतने बड़े बड़े सब्जेक्ट में अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है और आप इग्नोर कर रहे हो उनको, पढ़ ही नहीं रहे हो, ध्यान से भी नहीं पढ़ रहे हो और you are just taking it lightly, तो ये इतने बड़े बड़े सब्जेक्ट्स हैं, फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट का वेटेज रखते हैं, पंद्रह परसेंट इतना मतलब वेटेज रखेंगे यूपीएससी में, और अगर हम इतने बड़े सब्जेक्ट्स पे हम फोकस नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है ये काफ़ी मतलब प्रॉब्लम देगा हमें प्रीलिम्स में और मेंस में। तो हमारा टारगेट ये रहना चाहिए जो एटलीस्ट जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं उनको तो हमें अच्छे से करना ही करना है।
मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। देखो जैसे मेरा था, हिस्ट्री कह सकते हैं, ज्योग्राफी तो फिर भी मेरे को ठीक लगता था, but history was one of my you know मैं हमेशा अवॉइड करता था। सारी चीज़ें पढ़ने के बाद हिस्ट्री मैं हमेशा अवॉइड करता था बिकॉज एंशिएंट मेडिवल बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था मेरा। एंड uh, मैं सोचता था कि चलो मैं देखेंगे इनको एंड में पढ़ेंगे, मैं हमेशा इग्नोर करता था, बट एट द एंड मुझे पढ़ना ही पड़ा, ठीक है ना। तो मैंने एक सिंपल सी स्ट्रेटेजी अप्लाई करी थी, तो मैं अब आपको बताऊंगा क्या स्ट्रेटेजी अप्लाई करी थी मैंने। और आज की डेट में history is one of my you know favourite subjects, क्योंकि हिस्ट्री पढ़ने में मज़ा आता है। जस्ट बिकॉज पहले जो फेयर था उस फियर को हटा के मैंने अपनी आ, कुछ स्ट्रेटेजीज अप्लाई करी है। तो मैं आपको बताता हूँ, देखो दो तीन तरीके हैं। अगर आपको कोई सब्जेक्ट पसंद नहीं है, आपका इंटरेस्ट नहीं है, बट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और आपको पढ़ना है उसे, तो आप कैसे स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। इनफैक्ट आप हर एक सब्जेक्ट में ये चीज़ अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आपका इंटरेस्ट आने लग गया, मैंने हमेशा कहा है the day you you know develop interest in that particular field और सब्जेक्ट, तब आपकी प्रिपरेशन बहुत स्मूथली होगी। क्योंकि जब आपका इंटरेस्ट होगा तो आपको अपने आप को फोर्स नहीं करना पड़ेगा पढ़ने के लिए। बट अगर अगर आपका इंटरेस्ट ही नहीं है, आप भागोगे उन चीज़ों से तो बहुत दिक्कत आएगी। तो आप क्या कर सकते हो, देखो सबसे आसान तरीका तो ये होता है कि आ, अगर मान लीजिए आपका कोई एस्पिरेंट फ्रेंड है जो कोई और भी तैयारी कर रहा है साथ में, या आपका कोई सिबलिंग है, कोई कज़न है, कोई भी थोड़ा एक कह सकते हैं कि हाँ थोड़ा जिसको नॉलेज है इन दीज सब्जेक्ट्स या जो सब्जेक्ट आपको प्रॉब्लम कर रहा है, तो आप थोड़ा सा उन्हें कह सकते हो कि थोड़ा सा आपको एक ओवरव्यू दे दें, थोड़ा सा एज ए स्टोरी आपको सब्जेक्ट के बारे में थोड़ा बता दें। इससे आपको क्या होगा, आप उस सब्जेक्ट को थोड़ा सा समझ पाओगे, ठीक है ना। तो जब कोई हमें स्टोरी फॉर्म में कोई चीज़ समझाता है तो हम उसको you know interest लेते हैं उसमें। फिर जब हमारा इंटरेस्ट आता है उसमें थोड़ी सी भी अगर हम, हमारा इंटरेस्ट आ गया, तब ऑब्वियसली we will be curious कि यार और क्या है सब्जेक्ट्स में, तब हम पढ़ सकते हैं अच्छे से। तो एक तो सबसे आसान तरीका ये है कि अगर आपका कोई एस्पिरेंट फ्रेंड है, आप उसके साथ डिस्कस कर सकते हो। अगर आप मान लीजिए हिस्ट्री में वीक हो या फिर इकोनॉमिक्स का मन नहीं करता पढ़ने का, तो आप बोल सकते हो थोड़ा सा मुझे समझा दो कि इसमें है क्या, ठीक है ना। ये मुझे लगता है कि ये सबसे अच्छा तरीका है। लेकिन द प्रॉब्लम इज़ कि शायद मेरे ख्याल से most of you won't be having any UPSC friend. तो फिर आते हैं हम दूसरे स्टेप पे, ठीक है। अब दूसरा स्टेप क्या है, दूसरा स्टेप और भी आसान है, आपको कुछ नहीं करना है। What you can do is कि आप देखो अभी सब्जेक्ट एकदम से हैवी बुक्स में मत आओ। मोस्टली क्या होता है कि इंटरेस्ट है नहीं और हम सीधे स्टैंडर्ड बुक्स उठा देते हैं। अब मान लीजिए लक्ष्मीकांत है, पॉलिटी किसी को मन नहीं कर रहा पढ़ने का, इंटरेस्ट नहीं है, उसे लक्ष्मीकांत उठाएगा तो जितना इंटरेस्ट आपका बचा है वो भी खत्म हो जाएगा। क्योंकि अभी तो आपको पहले ही आप कोशिश कर रहे हो कि मैं कैसे इस सब्जेक्ट में अपना इंटरेस्ट जगाऊं, कैसे पढ़ूं, और जब आप, आप इतनी हैवी बुक उठाओगे उसमें बिल्कुल इतने फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, उतना की इन्फॉर्मेशन है, इतना सारा डेटा भरा पड़ा है, समझ में कुछ नहीं आ रहा, याद कुछ नहीं हो रहा, आपका जितना इंटरेस्ट था बचा कुचा वो भी खत्म हो जाएगा। तो ऐसी गलती मत करना, पहले उस सब्जेक्ट को समझो, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हो, सबसे बेस्ट तरीका ये है आप बेसिक बुक से तैयारी करो, ठीक है। आप एक सबसे कोई भी जो सब्जेक्ट है उसकी बेसिक बुक उठाओ। जैसे कि अगर पॉलिटी है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी, सबसे बेसिक बुक है एनसीईआरटीज है सिक्स क्लास की, ठीक है ना। सिक्स क्लास की एनसीईआरटी उठाओ, सबसे बेसिक बुक है, बिल्कुल ग्राउंड लेवल से आप स्टार्ट करोगे, धीरे धीरे आपको एज ए स्टोरी फॉर्म में आपको समझाया जाएगा, ठीक है ना। जस्ट लाइक सिक्स क्लास की एनसीईआरटी ऑब्वियसली सिक्स क्लास के बच्चे के लिए बनी रहती है, तो ऑब्वियसली अब ये तो आप कहोगे नहीं कि सिक्स क्लास की एनसीईआरटी मेरे को समझ नहीं आ रही यार, यू आर अ ग्रेजुएट, आप कॉलेज में हो और आप सिक्स क्लास की एनसीईआरटी अगर नहीं समझ पा रहे हो तो थोड़ा सा यहाँ पे चिंतन का विषय है। तो आप सिक्स क्लास से स्टार्ट करोगे, जस्ट उसको ऐसा स्टोरी फॉर्मेट में पढ़ो, ऐसे मत सोचो कि मैं कुछ बड़े एग्जाम के लिए पढ़ रहा हूँ या मेरे को ये याद करते हुए चले जाने, नहीं, just read it like a story and धीरे धीरे जब आप प्रोग्रेस करोगे you will eventually gain interest in that subject, ठीक है। बहुत लोग जिनको uh, खुद सेल्फ स्टडी करने में प्रॉब्लम आती है तो उनके लिए तीसरा स्टेप है, ठीक है। तो तीसरा मेथड है जो कि मैं मैंने भी फॉलो कर रखा है और स्पेशली हिस्ट्री में मैंने किया था। मैं आपको आ, आपको एजुकेटर्स भी बता दूंगा कि इनके वीडियोस आप देख सकते हो। देखो आ, सबसे पहले आप क्या कर सकते हो, यूट्यूब पे आप मान लीजिए एक एग्जांपल लेते हैं, आपका हिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं है, ठीक। अब आपको हिस्ट्री पढ़नी है बट इंटरेस्ट नहीं है, now you want to start कि यार हिस्ट्री मेरे को कैसे स्टार्ट करूं। तो जो मैंने पहले दो ऑप्शंस बताए थे, अगर उनमें से आपका सोल्यूशन निकलता है तो गुड, अगर नहीं है तो तीसरा ऑप्शन आप अप्लाई कर सकते हो जो मैं आप बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है, यूट्यूब पे जाना है, आप सिंपली टाइप कर दोगे history revision lectures for UPSC या फिर history crash course for UPSC या फिर हिस्ट्री एनसीईआरटीज लेक्चर सीरीज या फिर मैराथन सीरीज, ऐसे करके आप टाइप करोगे तो आपको दुनिया भर के वीडियोस मिल जाएंगे जहां पर कि इतने बढ़िया बढ़िया एजुकेटर्स हैं, उन्होंने उसका समरी बता रखा है। बेसिकली बहुत से एजुकेटर्स ने ऐसे वीडियोस बना रखे हैं जिसमें कि आपको आ, कह सकते हैं एक स्टोरी स्टोरी फॉर्मेट में वो आपको समझाएंगे। तो आपको आराम से बैठना है, ईयरफोन लगाने हैं, आराम से देखना है और सुनना है। आपको कुछ नोट डाउन नहीं करना, आपको कुछ किताब नहीं खोलनी, वो जैसे जैसे आपको स्टोरी फॉर्मेट में बताएंगे समझाएंगे, आपको बस सुनते जाना है। इसमें क्या होगा, जब आप जब कोई आपको एज अ स्टोरी फॉर्मेट में बताएगा चीज़ तो आपको मज़ा आएगा, ठीक है ना। आप उस चीज़ को ग्रेस्प करोगे, आपको समझ में आएगा और धीरे धीरे आप इंटरेस्ट उस चीज़ में गेन करोगे, क्योंकि यहाँ पर आपका एफर्ट कम लग रहा है, ठीक है ना। जब आपको सिर्फ सुनना है तो आपका एफर्ट कम लग रहा है, तो जब एफर्ट कम लग रहा है तो ऑब्वियसली आपका कंसंट्रेशन थोड़ा सा ज़्यादा होगा उस चीज़ में, because now one on one interaction है। तो ऐसे करके धीरे धीरे आप अपने अपने तरह के लेक्चर्स देख सकते हो जिसमें जो एजुकेटर का आपको पसंद आता है तो आप उनके लेक्चर्स सुनो। उसके बाद आप बेसिक सिक्स क्लासेस स्टार्ट करोगे एंड दैट्स इट गाइज. यहाँ पे आपका interest definitely you know develop होगा, बट मेक श्योर आप कंसिस्टेंट रहे धीरे धीरे। ऐसा नहीं है कि रातों रात आपका इंटरेस्ट जग जाएगा, it it might take some time, ठीक है ना। तो धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट जगेगा, जैसे इंटरेस्ट आपका आ जाएगा you just start your preparation on that particular subject और उसके बाद आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं आपको कुछ एजुकेटर्स बता देता हूँ, जैसे कि अगर आपको अच्छे वीडियोस देखने हैं बेसिकली, तो जैसे कि इकोनॉमी में हमेशा हम बोलते हैं मृणाल सर के बहुत बेस्ट लेक्चर्स रहते हैं, उनके यूट्यूब चैनल पे भी हैं मृणाल सर के इकोनॉमी। बहुत ही बिल्कुल यार हंसा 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 के सर पढ़ाते हैं तो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। और आपके सारे जो मतलब बहुत ही बेसिक से वो कवर कराते हैं विद प्रॉपर एग्जाम्पल्स। आप ज्योग्राफी में रतनजलि मैम हैं, उनके लेक्चर्स देख सकते हो, वो भी मृणाल सर के चैनल्स पे अवेलेबल हैं। हिस्ट्री के लिए ब्योमकेश सर हैं एक, तो उनके मैराथन सीरीज बहुत अल्टीमेट है हिस्ट्री की, तो उसको ज़रूर देखना। मतलब चार पाँच घंटे में वो पूरी मैराथन सीरीज है। ऑब्वियसली यूपीएससी के लिए सफिशिएंट नहीं है, बट आपको एक आइडिया लग जाएगा कि भाई एंशिएंट में है क्या, मेडिवल में है क्या, तो आपको इतना पता चल जाएगा ओके ये चीज़ें मुझे पढ़नी है, तो आप ऑलरेडी प्रिपेयर रहोगे, ठीक है। और चौथा बच्चा पॉलिटी के लिए तो सिद्धार्थ सर है, तो आप उनके वीडियोस देख सकते हो, वो भी उन्होंने भी मैराथन सीरीज निकाली है। तो कहने का मतलब है कि जब आप इनकी सीरीज देखोगे it will definitely help you. तो यही मेरे को कहना था, बिकॉज ये देखो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो कि शायद आप ढूंढोगे नहीं मिलेंगी ईजिली, कोई ऐसी चीज़ें कवर करता नहीं है। तो मेरे को बस अभी मैं जैसे डिस्कशन कर रहा था एस्पिरेंट्स के साथ, तो मेरे को लाइक ये चीज़ आई मेरे के दिमाग में कि यार होता है कई बार कि कोई सब्जेक्ट में हमारा इंटरेस्ट नहीं होता है, तो उसके लिए कोई ना कोई एक तरीका तो होता है ना। देखो आपकी चाहे कोई भी प्रॉब्लम्स हैं, हर एक प्रॉब्लम का एक सॉल्यूशन तो होता ही होता है, ठीक है ना। और ये इसका एक सॉल्यूशन है। तो आई होप ये दोनों जो डाउट्स हैं मैंने क्लियर करे होंगे। एंड डोंट वरी, एनालिसिस पे काम चल रहा है। देखो अगला मैं बेसिकली एक दो दिन में प्रीलिम्स का एनालिसिस और बाकी बुक लिस्ट ला दूंगा, don't worry about it. उसके बाद मेंस का ला दूंगा, and I will be covering more other such you know ऐसे ही टॉपिक्स में कवर करता रहूंगा, बिकॉज ये छोटी मोटी चीज़ें होती है जो बहुत प्रॉब्लम देती है ड्यूरिंग द प्रेपरेशन। तो माई एम विल बी कि ठीक है इन छोटी चीज़ों को मैं कवर करूंगा सो दैट आपकी प्रिपरेशन स्मूथली चले और बीच में जो छोटे हर्डल्स एंड ऑब्स्टेकल्स हैं ये आपको फेस ना करना पड़े, ठीक है। So that's it guys, and I hope you like the video. Comment section में ज़रूर बताना कि ऐसे वीडियो आपको चाहिए इन फ्यूचर या नहीं चाहिए। तो that's it and all the very best and see you.